हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ एक हेल्दी और टेस्टी रेसिपी शेयर करूंगी। ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने हरे मटर और हरे प्याज का यूज किया है। तो इसे मैं कैसे बनाती हूँ चलिए आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और अगर आप नए हैं मेरी चैनल पे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी वीडियो की हर एक आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे spring onion लिया है, जिसे धो के अच्छे से क्लीन कर लिया है और इस तरह से छोटा पीसेस में कट कर लिया है और वन कप ऐसा हरे मटर लिया है। एक पैन में मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए गैस पे रख दिया है। ये जब गर्म हो जाए फिर इसमें दो बारीक कटी हुई प्याज और हरी मिर्च इसमें डाल दिया है फ्राई होने के लिए। इसे लाइट पिंक कलर होने तक फ्राई करना है। प्याज ये देखिए फ्राई हो चुका है। तीन से चार मिनट इसे मीडियम फ्लेम में मैंने फ्राई कर लिया है। अब इसमें वन टीस्पून नमक, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट इक्वल क्वांटिटी में, एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर इसमें डाल दिया है। फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। मसाले को अच्छे से फ्राई कर लेना है। ये देखिए मसाले को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब इसमें हरे मटर ऐड कर देना है और बारीक कटी हुई spring onion भी यानी कि हरे प्याज को इसमें डाल देना है। फिर मसाले के साथ इन वेजिटेबल्स को थोड़ा देर फ्राई करना है। फ्राई करने के टाइम इसमें दो बारीक कटी हुई टोमेटो ऐड कर देना है। फिर इसे अच्छे से सारे वेजिटेबल को फ्राई करना है। यहाँ पे मैंने पाँच अंडा लिया है इस वेजिटेबल में मिक्स करने के लिए।
वेजिटेबल को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है, हाफ कप ऐसा, और लीड लगा के सीम पे इसे चार से पाँच मिनट कुक होने के लिए मैंने गैस पे रख दिया है। फिर मैंने लीड को ओपन कर लिया है और वेजिटेबल कुक हो चुका है। अब इसमें अंडे को डाल देना है और इसे चलाते हुए इस तरह से वेजिटेबल्स के साथ फ्राई करना है। गैस के फ्लेम को इस टाइम में लो रखें। वेजिटेबल्स के साथ अंडे को मैंने देखिए अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब इसमें एक चम्मच काली मिर्च पाउडर यानी कि ब्लैक पेपर पाउडर इसमें डाल देना है और ये हमारा वेजिटेबल्स ऑलमोस्ट कुक हो चुका है। अब बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल के गैस को आप ऑफ कर दें। ये हमारा egg bhurji बनके रेडी है। इसे चावल या रोटी किसी के साथ में भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। ब्रेकफास्ट में भी इसे आप बना सकते हैं या फिर डिनर में या फिर लंच में। तो मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। Thank you viewers for watching my channel.